chattisgarh विधानसभा के चुनाव समीकरण सहित अन्य मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता व जिला उपाध्यक्ष के एस चौहान ने मीडिया से खास चर्चा की। इस दौरान सभी सवालों के जवाब काफी साफगोई से देते हुए उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी। आइए देखते हैं प्रदेश प्रवक्ता व जिला उपाध्यक्ष के एस चौहान के साथ हुई बातचीत के खास अंश। नमस्कार दर्शकों, ग्रैंड ACN news की खास पेशकश एक मुलाकात में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। जी हाँ, एक मुलाकात कार्यक्रम के तहत आज हमारे साथ स्टूडियो में के एस चौहान सर मौजूद हैं। भारतीय जनता पार्टी जिला उपाध्यक्ष, साथ ही छत्तीसगढ़ प्रदेश प्रवक्ता हैं वो। और हमारे साथ जब जब हमको लगता है कि उनसे चर्चा करना है, हम उनको आमंत्रित करते हैं और वो हमारा हमको अपना टाइम देते हुए यहाँ आते हैं और हमसे चर्चा करते हैं। तो आज हमने खास उन्हें एक चर्चा के लिए बुलाया है और हमारे साथ वो स्टूडियो में मौजूद हैं। तो सबसे पहले हम उनका स्वागत करेंगे। तो सर, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में। अब मैं कर रही हूँ सवालों की बौछार। तो मेरा पहला सवाल है कि छत्तीसगढ़ की जो अभी कांग्रेस पार्टी है, लोकलवाद को बढ़ावा देते हुए और लोकलवाद से जोड़ते हुए अपने आप को संपूर्ण छत्तीसगढ़िया बताती है, क्या कहना चाहिए?
शाहीन जी, छत्तीसगढ़िया है कौन? सबसे पहले सवाल तो यही है कि आप किसको छत्तीसगढ़िया बोलते हैं?
लोकलवाद जो है अपने स्थानीय लोग, स्थानीय पार्टी।
जी नहीं नहीं, छत्तीसगढ़िया आप बोलते किसको हैं? छत्तीसगढ़िया जो है, क्या वो उसका आधार ये है कि उसके पास आधार कार्ड है, लाइसेंस है, यहाँ का पैन कार्ड है, वोटर लिस्ट है, क्या उसको छत्तीसगढ़िया बोल रहे हैं आप? ये संविधान के हिसाब से हो गया। या वो भी छत्तीसगढ़िया है जिसके पास ये सब चीजें नहीं है, लेकिन वो छत्तीसगढ़ के बारे में सोच रहा है, छत्तीसगढ़ के उत्थान के बारे में सोच रहा है, छत्तीसगढ़ की प्रगति के बारे में सोच रहा है, छत्तीसगढ़ की, आ, की आ, के हक के बारे में सोच रहा है, छत्तीसगढ़ के प्रति जवाबदारी उठाता है, वो छत्तीसगढ़िया है। और रही बात मूल छत्तीसगढ़िया की, तो यहाँ के मूल छत्तीसगढ़िया के जो रहवासी हैं वो तो आदिवासी हैं। दूसरी बात ये है कि आदिवासी कहाँ, कहाँ के मूल निवासी नहीं है, अमेरिका के भी मूल निवासी आदिवासी थे, लेकिन जो पिछली सात बार में जो उनके प्रेसिडेंट बने हैं उसमें तो मतलब उनके, उनके आदिवासी मूल के तो बने नहीं है। क्या है, क्या वो अमेरिकन नहीं है, क्या भारतीय नहीं है जो, और क्या मतलब जो छत्तीसगढ़ के बारे में सोचते हैं और छत्तीसगढ़ के बारे में उत्थान के बारे में सोचते हैं, क्या वो छत्तीसगढ़िया नहीं है? क्या वो लोग छत्तीसगढ़िया हैं जो भारत, जो बाहर से राज्यसभा सांसद ले आते हैं, तीन तीन राज्यसभा सांसद आपने बाहर से मंगा लिए, क्या ये छत्तीसगढ़िया होने की निशानी है? क्या वो छत्तीसगढ़िया थे? क्या वो लोग भी छत्तीसगढ़िया हैं जो आपके क्या बोलते हैं मंत्री पद में, क्या वो छत्तीसगढ़िया नहीं है? टी एस सिंहदेव छत्तीसगढ़िया नहीं है? जय सिंह अग्रवाल छत्तीसगढ़िया नहीं है? क्या मोहम्मद अकबर छत्तीसगढ़िया नहीं है? क्या वो तीनों राज्यसभा सांसद छत्तीसगढ़िया नहीं है? मैं वही पूछना चाहता हूं, क्या वो छत्तीसगढ़िया है जो दो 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 हजार करोड़ का घोटाला करता है, पाँच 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 सौ करोड़ का घोटाला करता है? एक छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ी क्रांति सेना भी है, लोग उसको क्यों नहीं वोट देते? छत्तीसगढ़ के या कोई भी दूसरे समाज के जो जो लोग हैं, आज जो जनता है वो बहुत समझदार है। आज उत्तर प्रदेश में आप 24% दलित लोग हैं, उनकी पार्टी जो है वो बसपा है, उनको 2% वोट भी नहीं मिलता है। आप ये खुद सोचिए कि आजकल जो है जैसे जैसे हम मैच्योर्ड होते जा रहे हैं, वैसे वैसे हम असली वहां के जो लोग हैं उनको, हाँ लोकल या मतलब जो छत्तीसगढ़िया कौन है, किसमें राष्ट्रवाद है।
लोकल बात।
राष्ट्रवाद मैं छत्तीसगढ़ के लिए भी बोल रहा हूँ, भारत के लिए भी बोल रहा हूँ और दूसरी अन्य जगह के लिए भी बोल रहा हूँ। तो राष्ट्रवाद जिसके मन में है उसको लोग बहुत अच्छे से समझते हैं और छत्तीसगढ़िया वही है जो उसकी प्रगति में हिस्सेदार हो, वो असली छत्तीसगढ़िया है।
बहुत अच्छा जवाब दिया आपने। छत्तीसगढ़ क्रांति सेना का आपने अभी नाम लिया। दो राष्ट्रीय पार्टियों के अलावा एक छत्तीसगढ़ क्रांति सेना भी है। देखा जाता है कि इसको ज़्यादातर कोई तवज्जो भी नहीं दिया जाता है और इस, इस और किसी का रुझान नहीं रहता है।
देखिए, छत्तीसगढ़ की जनता बहुत ज़्यादा समझदार है। आप किसी भी एक, एक किसी भी मतलब एक मुद्दे को लेके, एक किसी भी चीज़ को लेके कि हम इस समुदाय से हैं, मान लीजिए, उस समुदाय से लेकर आप बोलेंगे कि हमारे को ही वोट देना, जैसे ए I am आई है, क्या पूरे मुस्लिम्स के वोट उनको मिल जाते हैं? नहीं मिलते। आज हर इंसान जानता है कि जातिगत मामला एक अलग है और जो विकासगत मामला जो होता है और हमारे लिए जो अच्छा होता है वो अलग है। आज यूपी में कई मुस्लिम्स जो लोग हैं, वोटर्स हैं, वो भारतीय जनता पार्टी को और आदित्य
उनकी विचारधारा वैसे।
उनकी उनकी विचारधारा से सहमत हैं और उनसे उनको वोट देते हैं। क्यों? क्योंकि उनको सिक्योर लग रहा है, महिलाएं सिक्योर हो गई हैं, दंगे कम हो रहे हैं और क्राइम्स कम हो रहे हैं। तो वो इंसान चाहता है, विकास चाहता है। वो ये चाहता है कि हम जो उनकी उनको जवा, जवाबदारी दी गई है, जो जो सरकार को जवाबदारी दी गई है, वो वो अच्छे से निभाए। वो जो जो राशन राशन उन्होंने बांटा, जो मतलब उन्होंने कोरोना काल में उनकी मदद की, जो रोड बनाई, रोड क्या एक ही समुदाय के लिए बनाई? नहीं, उसमें हर समुदाय का इंसान उसको यूज कर रहा है। हॉस्पिटल जो बनाया तो क्या वो एक समुदाय के लिए बनाया? राशन जो बांटा क्या वो एक समुदाय के लिए बांटा? टीकाकरण जो हुआ क्या वो एक समुदाय के लिए हुआ? नहीं। आजकल जनता बहुत ज्यादा जागरूक है। अरे हम तो आजकल इंटरकास्ट मैरिज कर लेते हैं तो, तो हम लोग को वोट देने में क्या दिक्कत है? वो आजकल इंटरकास्ट मैरिज क्यों करते हैं? क्योंकि हम ये समझते हैं कि हमारी लाइफ के लिए कौन अच्छा है, उचित है,
सुटेबल और जीवन जीने के लिए परिपक्व।
उसी के साथ हम संबंध जोड़ते हैं, उसी के साथ हम रिश्ता जोड़ते हैं। जी।
राजनीति की बात करें, धर्म की राजनीति को लेकर काफ़ी चर्चाओं का दौर पहले से भी रहा है, अभी भी पहले कांग्रेस द्वारा आरोप बीजेपी पर लगता था कि धर्म की राजनीति करती है।
हम्म।
वर्तमान में देखा जा रहा है कि कांग्रेस ने पछाड़ दिया इसको, खुद धर्म की राजनीति कर रही है, ऐसा लोगों की चर्चाओं के बीच में है।
हम तो चाहते हैं कि पछाड़े, लेकिन धर्म क्या होता है उनको पता पता चलना चाहिए। धर्म वो होता है जो हमें करना चाहिए। धर्म कौम के साथ आप नहीं जोड़ सकते हैं। कौम एक अलग शब्द है और धर्म एक अलग शब्द है। धर्म वही होता है जो हमें उस समय देश, काल और परिस्थिति के हिसाब से जो उचित है वो करना हमारा धर्म है। जैसे मान लीजिए बंदूक लेके अगर कोई आपके यहाँ मतलब आत्मघाती हमला कर रहा है तो बंदूक लेके आपको उसके सामने खड़े होना और शूट करना उसको, ये आपका उस समय धर्म होता है। लेकिन धर्म हम एक विशेष समुदाय के साथ हम जोड़ना जोड़ जोड़ देते हैं, एक कौम के साथ जोड़ देते हैं। एक कौम ने जो अपने एक कुछ उसूल बनाए हैं, मान लो जो उसूल बनाए हैं तो उसका पालन करना उसका धर्म है, उस चीज का पालन करना। लेकिन हम बोलते हैं कि वो वो कौम ही धर्म है। कौम धर्म नहीं होता, धर्म कौम नहीं होता। तो और राजनीति जो होती है, राजनीति वो धर्म का हिस्सा है। और भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में सबसे बड़ा फर्क ये है कि वो राम के लिए राजनीति को अपनाती है, लेकिन जो कांग्रेस है वो राजनीति के लिए राम को अपनाती है, मतलब राजनीति के लिए धर्म को अपनाती है। इनको धर्म से कोई लेना देना नहीं है। जहां पर भी मान लीजिए कि जहां पर भी ये अभी कांवड़ यात्रा निकाल रहे थे, उसमें बहुत ज़्यादा मतलब वो छीटाकसी होती है और बयानबाजी होती है। मैं ये पूछता हूँ कि जहाँ पर 20 परसेंट से ज़्यादा मुस्लिम्स आबादी है, क्या आप वहाँ पर कांवड़ यात्रा निकालते हैं? नहीं निकालते। वहाँ पर तो आप आ, इस टाइप की बात ही नहीं करते हैं। ये और ये मुस्लिमों के भी नहीं है, ये नहीं बोल रहा हूं कि मतलब ये हिंदुओं के नहीं है और मुस्लिम, ये इनको सिर्फ अपनी राजनीतिक रोटियां सेकनी है। आज बाईस सौ साठ किलोमीटर का राम वन गमन पथ ये लोग बोलते हैं, राम वन गमन पथ हमने किया, राम वन गमन पथ किया। कि, कितने कांग्रेसियों को मालूम है कि कितने किलोमीटर रोड है? तो बाईस सौ साठ किलोमीटर रोड है और उसमें सौ किलोमीटर रोड भी बनी नहीं है, सिर्फ प्रस्तावित है। और नौ स्थल इन्होंने प्रस्तावित किए हैं जिसमें से एक स्थल भी पूर्ण नहीं हुआ है। पूर्ण ये इन्होंने राम वन गम पथ कहां बनाया है? तो सिर्फ दिमाग में बनाया है, धरातल में कुछ नहीं बनाया है उन्होंने। और राम वन गमन पथ, राम गमन गमन पथ के नाम से अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना बंद करे कांग्रेस, और लोगों को गुमराह करना बंद करे, लोगों को से लोगों को लड़ाना बंद करे। जी,
धर्मांतरण की बात करें तो कांग्रेसियों का कहना है, ऐसा देखा भी जाता है, आरोप भी लगते हैं कि बीजेपी के पास धर्मांतरण जो है एक यही मुद्दा है। क्या कहना चाहिए?
धर्मांतरण हम पहले से देखते हुए आए हैं कि जो कांग्रेस पार्टी के इसमें जो साढ़े चार, चार, साढ़े चार साल थे, इसमें इसमें धर्मांतरण बहुत धड़ल्ले से हुआ।
क्या पहले नहीं होते थे?
देखिए, धर्मांतरण के विरोध में नहीं है भारतीय जनता पार्टी, जबरिया धर्मांतरण के विरोध में है। जो संविधान के हिसाब से है ठीक है, लेकिन जबरिया धर्मांतरण नहीं होना चाहिए आपका। आप लोभ लालच के हिसाब से आप धर्मांतरण करवाएंगे तो वो गलत है। आप किसी का मजबूरी फायदा उठा के आप धर्मांतरण कराएंगे तो वो गलत है। आज बस्तर में आप देख लीजिए कि एक समुदाय दूसरे समुदाय से लड़ रहा है, एक जो धर्म, जिसने धर्म परिवर्तित कर लिया है वो लड़ रहा है, लोभ दे दे के धर्मांतरण कराया जा रहा है। इनके जो अभी अध्यक्ष हैं, पीसीसी अध्यक्ष हैं, वो कई सभाएं में, सभाओं में पाए गए हैं जहां पर वो, जहां पर धर्मांतरण के लिए स्पीच दी जा रही है और वहां पर मुख्य अतिथि बन के बैठे हुए हैं। ये धर्मांतरण को बहुत ही ज़्यादा बढ़ावा दिया है और कई लोगों की हिंसा, जो हिंसक घटनाएं भी हुई हैं, तो वो पुलिस के पास भी गए हैं तो उन्होंने, पुलिस ने उनकी मदद करने से मना कर दिया। और यहाँ के भूपेश बघेल जी खुद जाते हैं वहाँ पर दिल्ली और वहाँ, वहाँ के पादरियों को बोल के आते हैं कि फिर से ऐसी घटनाएं नहीं होंगी जो मतलब धर्मांतरण के खिलाफ जो पादरियों को नुकसान पहुँचाया जा रहा है या दूसरों को नुकसान पहुँचाया जा रहा है, ऐसा नहीं होगी। तो ये क्या है? हम चाहते हैं कि हम स-, हम संविधान के हिसाब से ही सभी लोग रहें, लेकिन उसमें जबरिया चीज़ें नहीं होनी चाहिए। धर्मांतरण का पूरा का पूरा और डायरेक्ट रिलेशन राजनीति से होता है, क्योंकि वो अपने पक्के वोटर्स बनाना चाहते हैं। पक्के वोटर्स बनाने के लिए क्या आप इस चीज को दूषित करेंगे? क्या आप किसी का किसी का फायदा उठाएँगे? क्या आप किसी की मजबू किसी को मजबूरी में डाल देंगे? आजकल जानबूझ के पच्चीस पचास हजार रुपए, एक लाख रुपए किसी को ऐसे ही कर्जा दे दिया जाता है और कर्जे के लिए वो उसको मालूम है कि वो कर्जा पटा नहीं पाएगा तो कर्जे के लिए तंग किया जाता है। उसके बाद लोग पहुँचते हैं, कुछ लोग बोले कि हम आपका कर्जा माफ कर देंगे और आप इनका आ, आप हमारे समुदाय से जुड़ जाएँ। ऐसे ऐसे करके मजबूरी का फायदा उठाया जा रहा है। उसके विरोध में है भारतीय जनता पार्टी,
धर्मांतरण के विरोध में नहीं है, जबरिया कराने।
जबरिया धर्मांतरण के विरोध में है और मजबूरी का फायदा जो उठाया जा रहा है उसके विरोध में है, जो अन्याय किया जा रहा है उसके विरोध में है भारतीय जनता पार्टी।
अभी लगातार ईडी और आईटी के छापे देखे जा रहे हैं, जग जाहिर है सुर्खियों में, मीडिया में है।
हम्म।
कांग्रेस पार्टी का कहना है कि विधानसभा चुनाव को देखते हुए चुनाव प्रभावित करने, यहाँ का निर्णायक मंडल जो है इसको प्रभावित करने ही इस तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही है।
एक भी प्रक्रिया, ईडी की प्रक्रिया, एक भी प्रक्रिया मेरे को यह बता दीजिए कि जो गैर कानूनी की गई हो। क्या जो ईडी के छापे 2022 से पड़ रहे हैं, क्या उस समय से लेकर अभी तक कोई भी आ, कुछ भी नहीं मिला है? जिसके जिसके यहाँ भी छापे पड़ गए, पंद्रह पंद्रह किलो सोना निकला है, क्या उन्होंने गोबर बेच के सोना जमा किया था? सौम्या चौरसिया की पांच हजार की चार्जशीट फाइल होती है और उनका बेल नहीं होता है, उस क्या वो क्या वो मतलब तथ्य नहीं है? चल और अचल संपत्तियां जब्त की जाती हैं, वो कहां से आई? और कानून प्रक्रिया कानून के हिसाब से ही चलती है शाहीन जी। वो ईडी जो है वो अपना काम कर रही है और मोदी जी ने आते ही सर बोला था ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। दूसरी बात यह है कि आप मान लीजिए कि आ, पुलिस किसी को संदिग्ध अवस्था में पूछताछ करती है और क्या फिर वो उस संदिग्ध व्यक्ति के रिश्तेदार, नाते नाते भाई बहन, दोस्त या जाके पुलिस का पुलिस थाने का घेराव कर देंगे? क्या बोलेंगे कि आप नहीं आप नहीं कर सकते कार्रवाई? संतरी से मंत्री तक, संतरी से मंत्री तक यहां पर एक ही चीज के अंडर में चलेंगे और दबाव में नहीं चलेगा भारत, प्रभाव में चलेगा। और भारत एक ही प्रभाव में चलता है और वो है भारत का संविधान। संविधान के हिसाब से ही एक संतरी भी चलता है, एक मंत्री भी चलता है और उसके हिसाब से ही उसको कार्रवाई करनी पड़ेगी और उसके हिसाब से ही उसको दंड भी झेलना पड़ेगा और उसके हिसाब से ही वो आगे उसको राहत भी मिलेगी।
लेकिन ईडी के और आईटी के जो छापे हैं, कार्रवाई है, इन चार सालों में पूर्व में नहीं आई आगे, अभी अभी जब चुनाव नजदीक आया उस दौरान ही इसके लिए एक्टिव होना क्या दर्शाता है?
देखिए, chattisgarh में एक विजिलेंस भी है, है ना, विजिलेंस भी है, विजिलेंस के छापे तो नहीं पड़े, विजिलेंस के छापे नहीं पड़ रहे हैं। आ, जो रंगे हाथों पकड़ाए जाते हैं लोग, तो anti corruption bureau, anti corruption bureau के साढ़े चार से पौने पाँच साल तक छापे क्यों नहीं पड़े हैं? क्या उसके पहले क्या अभी मतलब कोई पैसे का लेन देन नहीं हो रहा होगा? बिल्कुल हो रहा होगा। क्यों नहीं हो रहा है? भूपेश सरकार इस चीज को दबाना चाहती है, करप्शन को मत, करप्शन को, करप्शन को होने देना चाहती है, करप्शन की बातें ऊपर ना आए, आगे ना आए, उस चीज को दबाना चाहती है। मेन बात यह है कि ईडी आप अगर गलत काम नहीं करेंगे तो आप क्यों डर रहे हैं? और और एक आम जनता से आप पूछेंगे, मैं आपसे पूछता हूं, क्या पुलिसिंग कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? क्या सीबीआई की कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? आप यही बोलेंगे कि अगर आप पाक साफ हैं तो आपको डरने की क्या जरूरत है, आपको कुछ नहीं होगा। और हमारा संविधान ऐसे ही बना है कि सौ गुनहगार भले ही छूट जाएं, लेकिन एक बेगुनाह को आ, सजा नहीं मिलनी चाहिए। हमारा संविधान उस हिसाब से बना है। हमारा कानून में इतने लचीले चीजें हैं कि वो बेगुनाह को, सौ गुनहगार को छोड़ देगा, लेकिन बेगुनाह को वो जो बेगुनाह है उसको मतलब सजा नहीं मिलती है उसको। जी
केंद्र सरकार द्वारा राज्य सरकार को गोबर घोटाला में भी लपेटा जाता है। गोबर देखा जाए तो गौ माता का मल, उसका घोटाला, उसका आरोप लगाना कहाँ तक तथ्य है?
भाई, जो आप जैसी करनी वैसी भरनी। आप गोबर के नाम से कितना घोटाला करेंगे? आज आप ये बताइए कि आप वर्मी कंपोस्ट खाद के नाम से, जो वर्मी कंपोस्ट खाद होता है उसको प्रोसीजर होता है, उसके बाद वो बनाया जाता है। आज कितने गौठानों में वर्मी कंपोस्ट खाद बन रही है? और जो जबरिया दिया जा रहा है, जो जबरिया दिया जा रहा है और ब्लैकमेलिंग करके दिया जा रहा है कि यूरिया तभी मिलेगा आपको जब आप वर्मी कंपोस्ट खाद लेके जाएंगे। और वर्मी कंपोस्ट खाद ना माप माप में पूरा आ रही है, किलो में भी कम है, और उसमें मतलब क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों दोनों लो है। लोग लेके आते हैं बेचारे, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, अगर वो लेके नहीं आएंगे तो यूरिया नहीं मिलेगा उनको, तो वो उनको ले खरीदना ज़रूरी है, उनको खरीदना उनकी मजबूरी है। कई ऐसी सरकारी संस्थाएं हैं शाहीन जी, जहां पर लिया जाता है, जहां पर उनको बोला जाता है कि आपके फला ऑफिस में दो दो तीन तीन वर्मी कंपोस्ट खाद ले जाना जरूरी है, दो दो तीन तीन बोरी बेचारे लेके जाते हैं, वैसी फेंक देते हैं और वो काम भी नहीं आता है, आधी तो मिट्टी मिली हुई है उसमें। तो गोबर का घोटाला बहुत ज्यादा, ये चारे घोटाले से बड़ा घोटाला है गोबर का।
चारा घोटाले से बड़ा गोबर घोटाला है।
जी।
अगर कई ऐसी स्व सहायता समूह की महिलाएँ हैं जो इन गौठानों में ही गोबर से ही सामग्रियाँ बनाकर उनको रोजगार मिला है, ये रोजगार भूपेश सरकार के द्वारा ही दिया गया है, ऐसा कहना है सरकार का।
हम्म। हम्म।
और लेकिन केंद्र से जो गौठान को लेकर के भी जो आरोप लगते हैं, गौठानों में गायों की स-, की जो दुर्दशा है और गोबर का अभी आपने उल्लेख किया, तो ये कहाँ तक तथ्य मानते हैं?
हम्म।
क्योंकि जो आवारा मवेशी थे उनका एक ठिकाना ठौर गौठान है।
तीन हजार, तीन हजार नौ सौ अड़तालीस गौठानों में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जाके दबिश दी, जाके वहाँ पर उसकी यथार्थ स्थिति को जानने की कोशिश की। दस हजार आठ सौ आप बोलते हैं कि पूरे प्रदेश में गौठान है लगभग, और उसमें आठ हजार छह सौ या ऐसी पाँच सौ ही बनी हुई है, लगभग इतनी ही बनी हुई है, तैयार हुई है। माप आप करते हैं कि तीन से चार एकड़ में गौठान होगा, वहाँ पर वर्मी कंपोस्ट खाद का एक, एक जगह होगी, वहाँ पर एक चबूतरा होगा, वहाँ पर शेड होगा, वहाँ पर एक छोटी सी खोली होगी, वहाँ पर बाउंड्री वॉल होगी और एक गेट होगा। तो आप यकीन मानिए कि कई कई शाहीन जी ऐसी जगह थी जहाँ पर सिर्फ गेट था, वहाँ पर ग्राम का नाम लिखा हुआ था और बाउंड्री वॉल नहीं थी। <laughs> तो, तो आप वहाँ की स्थिति देखिए, वहाँ पर गायें मतलब थी ही नहीं। आप जब वहाँ पर गायें ही नहीं है, वहाँ पर चारा ही नहीं है, वहाँ पर पानी ही नहीं है, तो वहाँ पर कैसे मतलब गायें भी आएँगी और कैसे स्व सहायता समूह के महिलाओं को वहाँ पर रोजगार मिलेगा? हम तो चाहते हैं रोजगार मिले, क्यों नहीं मिलेगा, लेकिन स्व सहायता समूह के महिलाओं से ही इन्होंने गद्दारी कर दी। उन, उनको बोला कि हम आपका कर्जा माफ कर देंगे और ये घोषणा पत्र में डाला और अभी तक कर्जा माफ नहीं हुआ उनका। ये, ये उनके साथ भी धोखा कर रहे हैं, कर रहे हैं और जनता के साथ भी धोखा कर रहे हैं। दस दस हजार रुपए हर गोठान के लिए किसका जा रहा है, किसका जा रहा है? वो छत्तीसगढ़ की जनता का जा रहा है। दस दस हजार रुपए वहां के लोकल जो कार्यकर्ता हैं उनको दिया जा रहा है, उनके वो अपना भरण पोषण कर रहे हैं और गांव गाय के और गौठान की तरफ कोई देख नहीं रहा है।
राज्य सरकार की योजनाओं का रंग या उनका क्रियान्वयन का वो देखें तो लोगों पर काफी चढ़ा हुआ है। लोकलवाद की नज़र से देखें तो छत्तीसगढ़ की छत्तीसगढ़िया सरकार भूपेश सरकार की सराहना भी करती है और कहीं ना कहीं, अ, राग भी लापती है। भारतीय जनता पार्टी आने वाले विधानसभा चुनाव में भूपेश सरकार, भूपेश काका का रंग जो लोगों पर चढ़ा हुआ है, कितना उतारेगी?
हर चीज में विफलता पाई उन्होंने, अपराध रोकने में विफलता पाई, आठ लाख घरों को पीएम आवास योजना का जो घर देना था, वो आपने राज्यांश नहीं भरा, उसके लिए विफलता है आपकी। आपकी विफलता ये है कि आप अभी तक भर्तियाँ चालू नहीं कर पाए हैं। आपकी विफलता ये है कि आप अनियमितीकरण को नियमितीकरण नहीं कर पाए हैं और आपका भ्रष्टाचार 2000 करोड़ का शराब शराब घोटाला 500 करोड़ का कोयला घोटाला, आपका पीएससी घोटाला, आपका लैंड में इतना घोटाला हो रहा है और अन्य कई चीज़ों में घोटाले, क्या वो जनता माफ़ कर देगी? क्या आपने जो वादे किए थे, आपने शराबबंदी का वादा किया, आपने अनियमितीकरण का वादा किया, आपने 1500 वृद्धा पेंशन का वादा किया, आपने विधवा पेंशन का वादा किया, आपने 200 फूड पार्क का वादा किया, आपने 10 लाख युवाओं को बेरोजगारी भत्ते का वादा किया, आपने एक लाख सोलह हज़ार लोगों को बेरोजगारी भत्ता दे रहे हैं उसमें, आपने बिजली बिल हाफ करने का वादा दिया, वादा किया, 400 यूनिट में रोक दिया आपने, आपने एक रूम बनवाने का वादा किया हर श्रमिकों के लिए, वो वो तो दिया नहीं, उल्टा आठ लाख आठ लाख लोगों के ऊपर से छत छीन ली। तो ऐसे पूरे वादे जो हैं, आपने बहुत सारे वादे किए और वो पूरे नहीं हो पाए। आपके टी एस सिंहदेव जो उप मुख्यमंत्री हैं वो खुद बोलते हैं कि हमने 12 वादों को अभी छुआ भी नहीं है, वो खुद बोलते हैं। और आपके विफलताएँ, आपकी भ्रष्टाचार और आपकी वादा खिलाफी, ये सभी चीजें लोगों के सामने हैं और आम जनता शाहीन जी बहुत परेशान है, बहुत ही ज्यादा परेशान है। तो इसके लिए कुकर्म में हम मतलब chattisgarh हमारा रोज तीन कुकर्म होते हैं हमारे chattisgarh में, उसको क्या बोलेंगे आप? क्या इसलिए जनता फिर से उनको लाए, क्या इसलिए उनको वोट दे?
बहुत अच्छा सभी जवाब आपने दिए। गोबर घोटाला से लेके राज्य सरकार की नाकामियों को भी हमारे सामने गिनाया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आने का। तो दर्शकों, ये थे के एस चौहान। जी हाँ, जिला durg भाजपा उपाध्यक्ष और प्रदेश प्रवक्ता के एस चौहान। सभी सभी सवालों के जवाब हमारे काफ़ी बेबाकी से दिए। कई सारी जानकारी उन्होंने दी किस तरह की राजनीति में अभी जो सरगर्मियां चल रही है, चाहे दोनों दोनों राष्ट्रीय पार्टियां हो या फिर तीसरी पार्टी को लेकर के भी हमसे चर्चा की और बताया कि किन शर्तों पर, किन अपने इन मापदंडों पर जो प्रदेश की जनता है फिर से एक बार सरकार, किस सरकार को चुनेगी, इन्होंने बताया। तो लगातार हमारे साथ बने रहिए और इस तरह देखते रहिए ग्रैंड ACN news. नमस्कार।